Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट English Grammar का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे English Grammar का जो लेक्चर है हमारा लेक्चर नंबर 12। ओके दोस्तों, तो इसके पहले हमारा जो लेक्चर नंबर 11 था उसमें हमने डिस्कस किया था आपके लिए Figure of speech हमने स्टार्ट किया था। तो Figure of speech के लिए आज जो हमारा वीडियो है वो सेकंड लेक्चर का वीडियो है, क्योंकि इसके पहले हमने Figure of speech शुरुआत की थी एंड टोटल चार टाइप का Figure of speech already हमने आपको बताया था, जिसमें एलिट्रेशन, रिपीटेशन एंड Similie वगैरह हमने डिस्कस किया था। तो उम्मीद करता हूँ कि आपने इसके पहले का भी Figure of speech का वीडियो देखा होगा और ये भी वीडियो उतना ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि बचे हुए कुछ ऐसे Figure of speech है जो आज हम आपको बताने वाले हैं। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले आज के डेट में जो हमें पढ़ना है Figure of speech वो है Metaphor. तो Metaphor का एक्चुअली मीनिंग क्या होता है, डेफिनेशन बताऊंगा, फिर आपको एग्जांपल से भी समझाने की कोशिश करूंगा। तो here an implicit comparison is made between two unlike objects, यानी कि दो अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स जो कि एक दूसरे से बिल्कुल ही अलग है, लेकिन उनके भी बीच में दोनों में कन्वर्स, एक तरीके से कंपैरिजन, not conversion, comparison अगर हम करते हैं दोस्तों without the use of words like, so and as, क्योंकि अगर हम लोग Like, सो और एज यूज करेंगे तो वो डिफरेंट हो जाएगा। लेकिन अगर हम कोई भी दो चीज को कंपेयर करते हैं, ठीक है, एंड वो दोनों को कंपेयर करने के लिए हम लोग Like और सो और एज ये तीनों का यूज नहीं करते हैं, फिर भी दोनों वर्ड जो है वो कंपेयर हो रहे होंगे, तो ऐसे टाइप के वर्ड्स को हम लोग क्या बोलेंगे, Metaphor बोलेंगे। ठीक है, तो सेम जैसे हमारा Similie था, तो Similie में हम लोग सो, Like और एज यूज कर रहे थे, करेक्ट है, जो हमने फर्स्ट लेक्चर में आपको इसके पहले के लेक्चर में बताया था। लेकिन अगर Like, सो और एज वर्ड अगर हम यूज कर रहे हैं तो उसको हम लोग Similie बोलते हैं, लेकिन अगर फिर भी हम कंपेयर कर रहे हैं और बिना इस वर्ड के यूज किए कर रहे हैं तो उसको हम लोग बोलेंगे Metaphor. एग्जाम्पल यहाँ पे है, देखोगे जैसे कि children are the most beautiful flowers of the garden of humanity. क्या बोल रहा है कि जो बच्चे होते हैं वो बहुत ही सुंदर फूल है, जो इंसानियत का गार्डन जो होता है ना, इंसानियत का बगीचा जो होता है ना, उसके बहुत ही खूबसूरत फूल है, ऐसा बोला गया है। एक कहावत होती है बोलने की, जो बच्चे होते हैं वो काफ़ी सुंदर चीज़ होती है, ऐसा यहाँ पे बोला हुआ है। तो यहाँ पे जो चिल्ड्रन है ना, डायरेक्टली किससे कंपेयर किया हुआ है, फ्लावर्स इन द गार्डन, क्योंकि एग्जांपल दिया हुआ है गार्डन्स ऑफ ह्यूमैनिटी, तो गार्डन तो ह्यूमैनिटी का होता नहीं है, गार्डन किसका होता है, फ्लावर्स का होता है। तो यहाँ पे एक तरीके से बच्चों को फूल जो होते हैं ना गार्डन्स में, उससे कंपेयर किया है। लेकिन ये कंपेयर करते वक्त ना तो Like का यूज किया है, ना तो सो का यूज किया है, ना तो एज का यूज किया है, फिर भी डायरेक्ट कंपेयर हो पा रहा है। That's why ये सेंटेंस के अंदर अगर कोई पूछेगा name the figure of speech, तो हम लोग क्या बोलेंगे, this is a Metaphor. क्या बोलेंगे दोस्तों, Metaphor है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि सबसे पहला जो हमारा आज का Figure of speech था Metaphor, ये आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट जो है वो है इन्वर्जन। तो इन्वर्जन का बेसिक मीनिंग क्या होता है, नाम से थोड़ा पता चल जाएगा। इन्वर्जन एक, एक, एक तरीके से आप बोल सकते हैं थोड़ा सा आपको रिवर्स ऑर्डर में लिखना होता है। यानी कि जो नॉर्मल ऑर्डर होता है ना वर्ड्स का, वो सूटेबली हम लोग क्या करते हैं, उसको रीअरेंज करते हैं। कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो आगे पीछे करने होते हैं, तभी वो सेंटेंस पूरा प्रॉपर तरीके से अच्छे से हम लोग बोल पाए और अच्छे से लिख पाए, तो उसको प्रॉपरली रीअरेंज किया जाता है ताकि एक तरीके से अच्छे से एम्फासिस या फिर जिसको राइम बोलते हैं ना कि राइमिंग अच्छे से बैठ सके, एक राइमिंग पैटर्न अच्छे से बन सके, तो उस तरीके का अगर अरेंजमेंट हम करते हैं, रीअरेंज करते हैं नॉर्मल ऑर्डर को वर्ड्स के, तो उसी चीज़ को हम लोग इन्वर्जन बोलते हैं। एग्जाम्पल बताता हूँ ताकि आप लोग को और अच्छे से समझ में आए। जैसे कि example, for oft when on my couch I lie. क्या बोला है? फॉर ऑफ्ट, ऑफ्ट का मतलब होता है ऑफन, एक वर्ड आपने सुना होगा ऑफन करके, ठीक है ना, मतलब कभी कभी, ऑफन का मतलब होता है कभी कभी। तो कभी कभी जब मैं अपने काउच पे बैठता हूं, यहाँ पे यार कुछ मजा नहीं आ रहा है, ठीक है ना, समझ में आ रहा है दोस्तों। यहाँ पे जो ये सेंटेंस लिखा हुआ है ये थोड़ा मजेदार नहीं है, कोई मजेदार नहीं है, क्योंकि इसका जो ऑर्डर है, जो सीक्वेंस में लिखा गया है ना, वो सही नहीं लिखा गया है, तो हमें उसको सीक्वेंस को सही से करके लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो जो नॉर्मल ऑर्डर रहेगा वर्ड्स का वो कैसा हो जाएगा, for often when I lie on my couch, ठीक है ना, when I lie पहले आ जाएगा ऑन my couch, ठीक है। तो इस तरह से आप लिखोगे तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक तरीके से प्रॉपर सेंटेंस। तो यहाँ पे क्या था कि आपका जो सेंटेंस था वो प्रॉपर तरीके से नहीं लिखा था, ऑर्डर को रीअरेंज करने की जरूरत थी, that's why ये जो टाइप का Figure of speech रहेगा, इसमें अगर आपको कोई पूछता है name the figure of speech, तो आप लिख सकते हो ये क्या है, इन्वर्जन के कैटेगरी का Figure of speech है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी आपको बहुत इजीली समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं पन की तरफ। तो पन का मतलब क्या होता है, ये आपके लिए नया है, हमारे टाइम तो ये था भी नहीं, लेकिन ये बहुत ही ईजी है इसको पहचाना। तो पन क्या होता है, it is a play on words having similarity of sound. जैसे राइमिंग्स होते हैं ना, राइमिंग्स, तो साउंड का सिमिलैरिटी अगर होता है दोस्तों, ठीक है, तो उस चीज को पन बोलते हैं। एग्जांपल समझाता हूं, जैसे कि the lift has many ups and downs. तो अप्स एंड डाउन्स क्या हो गया, एक तरीके से यहाँ पे दो ऐसे वर्ड्स जो यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं जो आपको दो दो चीज बता रहे हैं, ठीक है ना, साउंड का सिमिलर, जैसे ये अपोजिट हो गया ना, अप्स डाउन्स, ठीक है, लेफ्ट राइट, तो ऐसे कुछ टाइप के वर्ड्स अगर आपको देखने मिलेंगे एक सेंटेंस के अंदर तो उसको हम लोग बोलेंगे पन, ठीक है। तो एग्जांपल आपको समझ में आ गया, the lift has many ups and downs. तो यहाँ पे अप्स एंड डाउन्स यूज कर रहे हैं क्योंकि ये साउंड की सिमिलैरिटी बता रहा है। वैसे अप्स एंड डाउन्स जो है इसका दो मीनिंग होता है, एक तो मीनिंग ये होता है कि अप्स एंड डाउन्स का कि डायरेक्शन बता रहा है ना, ऊपर जाओ नीचे जाओ, तो ये डायरेक्शन बता रहा है। दूसरा अप्स एंड डाउन्स का मीनिंग होता है कि लाइफ में आप अप, अप भी जाते हो, लाइफ में नीचे भी जाते हो, यानी कि लाइफ में आप तरक्की भी करते हो, अच्छे खुशियां भी देखते हो, डिफिकल्टीज का सामना करते हो और प्रॉब्लम्स का भी सामना करते हो। तो ये यहाँ पे दोनों ही सेंटेंस जो है फिट यहाँ पे बैठ रहे, दोनों मीनिंग जो है सेंटेंस में वो फिट बैठ रहा है। इसीलिए अगर आपको कोई पूछता है ये क्वेश्चन पूछ के, ऐसा वाला क्वेश्चन पूछ के कि identify the figure of speech या फिर name the figure of speech, तो you can say it as कि यहाँ पे जो Figure of speech आएगा वो क्या आएगा, पन आएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं, अगला जो टाइप का Figure of speech है यहाँ पे वो है एक्सक्लेमेशन। तो exclamation obviously we all know that कि एक्सक्लेमेशन मार्क होता है यहाँ पे ऐसा, ठीक है ना, एक लाइन खींच के उसके नीचे एक डॉट, तो उसको बोलते हैं एक्सक्लेमेशन मार्क। तो एक्सक्लेमेशन मार्क और या फिर एक्सक्लेमेशन की बात करें, ये सबसे ज्यादा यूज किया जाता है to express the emotional appearance या फिर इमोशनल एक्सप्रेशन को यहाँ पे एक्सप्रेस करने के लिए यूज किया जाता है। अब वो इमोशनल एक्सप्रेशन जो होता है वो बहुत सारी चीज़ें का हो सकता है, आइडियाज़ का हो सकता है, फीलिंग्स हो सकता है आपके वर्ड्स में। तो ये सभी चीज़ हम लोग जब डिस्कस करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं कोई भी सेंटेंस के अंदर, तो उस Figure of speech को हम लोग बोलते हैं एक्सक्लेमेशन। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे बात करूं तो यहाँ पे बोला example, oh How wonderful is the rain, हम लोग बोलते हैं ना अरे यार क्या मस्त बारिश हो रही है, ओह, ठीक है ना, वाओ, ऐसा वर्ड हुर्रे वगैरह ऐसा यूज करते हैं ना दोस्तों। तो इसमें क्या होता है, एक्सक्लेमेशन मार्क लगता है। तो यार कुछ टेंशन लेने वाली बात ही नहीं, सबसे बेस्ट तरीका है इसको पहचानने का कि कहीं पे भी आपको ये जो एक्सक्लेमेशन डॉट दिख रहा है, ये लाइन एक्सक्लेमेशन मार्क दिख गया अगर आपको ये वाला, ठीक है, तो समझ जाना कि वो क्या है, वो जो Figure of speech आएगा इसमें आएगा एक्सक्लेमेशन, ठीक है। तो idea of the rain being wonderful is conveyed effectively, यहाँ पे जो रेन है ये बहुत ही वंडरफुल दिखाने की कोशिश की है हमें एक एक्सप्रेशन के थ्रू, ओह, हम लोग बोलते हैं ना ओह, ठीक है, तो ये एक्सप्रेशन के तौर पे दिखाने की कोशिश की है, that's why यहाँ पे जो Figure of speech आएगा वो आएगा एक्सक्लेमेशन। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट एंड आज के इस लास्ट Figure of speech की, जिसका नाम है इंटरोगेशन या फिर उसको Rhetorical questions भी बोलते हैं। ये बहुत ही कंफ्यूजिंग भी होता है कुछ लोगों के लिए, क्योंकि उनको लगता है कि इंटरोगेशन और Rhetorical questions अलग-अलग होते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं दोनों सेम ही होते हैं। इंटरोगेशन का मतलब होता है कुछ क्वेश्चन पूछना और Rhetorical questions का मतलब भी होता है कुछ चीज़ पूछना। तो यानी कि आप सवाल जब पूछ रहे हो कोई सेंटेंस में, तो सवाल जब पूछा जा रहा है कोई भी सेंटेंस में, तो that's why वो चीज़ को हम लोग बोलेंगे Rhetorical questions या फिर हम लोग बोलेंगे इंटरोगेशन। तो यहाँ पे क्या होता है, इसका मीनिंग सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि whenever a question is used instead of a statement, यानी कि आप कोई स्टेटमेंट के बदले, कोई आंसर के बदले सीधा सीधा आप क्वेश्चन पूछ रहे हो ताकि इफेक्ट आ सके उसमें, तो वो जो Figure of speech रहेगा वो इंटरोगेशन रहेगा या फिर Rhetorical questions रहेगा। जैसे कि एग्जाम्पल यहाँ पे मैं समझाने की कोशिश करता हूं। एग्जाम्पल है should I wait in despair, क्या मैं इंतजार करूं आपका, और am I my brother's keeper, क्या मैं अपने भाई का रक्षक हूं। तो ये जो चीज़ है यहाँ पे ये पूछा जा रहा है, यहाँ पे सवाल जो है वो पूछा जा रहा है, यहाँ पे जवाब नहीं बताया जा रहा है, यहाँ पे कुछ सवाल आपसे पूछा जा रहा है। तो ऐसे टाइप के Figure of speech अगर आपको कोई पूछता है कि पता लगाओ कि ये कौन सा Figure of speech है, तो आप बोलोगे कि this is called as rhetorical question या फिर इंटरोगेशन। करेक्ट है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा। और एक यहाँ पे बचा हुआ इसको भी डिस्कस कर लेते हैं, फिर हमारा आज का लेक्चर शुरुआत, अ, स्टॉप करेंगे। तो Oxymoron, यहाँ पे एक बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही यूनिक, अ, Figure of speech बोला जाता है Oxymoron को। इसका मतलब ये होता है कि oxymoron is the figure of speech in which two opposite ideas are joined together to create an effect, यानी कि एक ही सेंटेंस में आपको ऐसे वर्ड्स दिखेंगे जो दोनों एक दूसरे के अपोजिट होंगे, ठीक है। तो ऐसे टाइप के वर्ड्स अगर आपको कोई भी स्टेटमेंट में दिखते हैं जिसमें दोनों वर्ड्स के मीनिंग जो होते हैं वो अपोजिट होते हैं, तो ऐसे टाइप के सेंटेंसेस को हम लोग जो Figure of speech का नाम देते हैं वो होता है Oxymoron. क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा। एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं, this is nothing but living death exclaim the princess. यहाँ पे प्रिंसेस क्या बोल रही है कि यहाँ पे जो जिंदगी है वो कैसी है, लिविंग डेथ, यानी कि जीते जी मर जाना। हम लोग बोलते हैं ना हिंदी में कहावत है कि यार ये तो जीते जी मर गया, तो यहाँ पे जीते जी भी बोल रहा है, मर भी गया बोल रहा है, यानी कि कहीं ना कहीं दोनों अपोजिट वर्ड्स जो मीनिंग है वो बताने की कोशिश कर रही है। यहाँ पे लिविंग बता रहा है यानी जिंदा रहना, डेथ भी बता रहा है यानी मरना, तो दोनों चीज यहाँ पे अपोजिट है एक दूसरे से। That's why ऐसे टाइप के सेंटेंसेस के अंदर जो Figure of speech बोला जाता है उसको बोलते हैं हम लोग Oxymoron. क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो when we saw, और एक एग्जांपल है, when we saw the actress face to face she look pretty ugly. तो प्रिटी भी बोल रहा है, सुंदर भी बोल रहा है, अगली भी बोल रहा है, बदसूरत भी बोल रहा है, यानी कि जो एक्ट्रेस है फेस टू फेस काफी अच्छी और अगली भी दिख रही है। तो यहाँ पे एक ही सेंटेंस में दो दो वर्ड्स यहाँ पे अपोजिट टर्म्स जो है वो यूज हो रहे हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ Oxymoron आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आज का Lecture video हमारा यहीं पे समाप्त होता है, जिसमें हमने बहुत सारे Figure of speech को कवर कर लिया एंड बहुत सारे Figure of speech यहाँ पे हमारे खत्म होते हैं। तो जल्द से जल्द आपके लिए लेकर आ जाऊंगा और एक English Grammar का Lecture video अगले संडे। जैसा कि आपको पता है कि हम हर संडे आपके लिए English Grammar का Lecture video लेकर आते हैं ताकि आप इंग्लिश भी थोड़ा अच्छे से सीख सके। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि हमारा आज का जो Lecture सेशन है आपको पसंद आया होगा एंड Figure of speech जो बचे हुए थे ये भी आपको समझने में हेल्प मिली होगी। तो thank you so much for watching this video and अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ ये वीडियो को Like कीजिएगा, share कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को फटाफट से share कर देना दोस्तों, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है share करना। आप वीडियोस तो देख लोगे लेकिन बाकी तक पहुंचाने का भी आपकी भी जिम्मेदारी है। एक तरीके से आप share करोगे तो आप इनडायरेक्टली हमारी हेल्प करोगे। ठीक है, तो हेल्प करते रहना, हमारे वीडियोस को Like करो, share करो एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना दोस्तों, ताकि जब भी हम लोग वीडियोस अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.